आईए शुरू करें पाठ आठ बैमानी की सजा पनिश्मेंट ओफ डिसोनेस्टी मैकू तेल मिलेगा? बिल्कुल मिलेगा? कितना चाहिए? ज्यादा नहीं बस आधा लीटर भाई मैकू तुम मिलावट बहुत करते हो? मिलावट करता हूँ तो मेरी दुकान पर रोज क्यों टपक जाते हो? मजबूरी है गाम मे कोई और दुकान नहीं सुना है तुम्हे कल पंचायत में हाजिर भी होना है सभी लोगों ने अपनी बाते कह दी या किसी को कुछ और कहना है? हाँ मैकू तुम्हारी सजा है या तो एक हजार रुपियों का जुर्माना भरो या पचास कोड़े खाओ या अपनी दुकान का एक गिलास मिलावटी तेल पीओ एक हजार बिलकुल नहीं पचास कोड़े बाप रे मिलावटी तेल बहुत बद्बुदार है क्या करूं तेल ही सही अगर तेल पी लिया तो अस्पताल में भरती होना पड़ेगा हजार रुपे तो वैसे भी खर्च हो जाएंगे कोड़ों का दर्द तो एक दो दिनों में अपने हापी मिट जाएगा कोड़े ही सही है क्या हुआ मैंकू कुछ सोचा या नहीं चौदरी जी कोड़े ही खालूंगा तुम्हारी एक च्छा एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस बस बस भगवान के लिए मुझे छोड़ दीजे मैं और कोड़े नहीं सह सकता जुर्माने की रकम भरते हो हाँ चौदरी जी अब मिलावट तो नहीं करोगे कभी नहीं भगवान की कसम अध्यापन संकेत टीचिंग हिंट्स बच्चों को बेमानी और इमानदारी में से सदा इमानदारी की रहा पर चलने की सीख दे शब्दार्ट वर्ड मीनिंग्स टपक जाना एका एक आजाना या पहुँच जाना तू अराइव ज्यादा अधिक मच पंचायत गाओं में एक साथ बैटकर आपस में फैसला करने वाला समू पंचायत जुर्माना दंड के रूप में दिया जाने वाला धन फाइन कोडा चाबुक विप रक्म नगद राशी अमाउंट ओफ मनी बद्बुदार बुरी गंध वाला स्टिंकिंग रकम भरना रुपे जमा करना पेमेंट मिलावट बढ़िया वस्तु में घटिया वस्तु का मिश्रन एडल्टरेशन कसम सोगंध ओत बढ़िया झार बढ़िया थाद बढ़िया वस्तु में चर्कम बढ़िया वस्तु बढ़िया शच रवस्तु सब्सक्राइब प्रुदार एडावड़िया झाल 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 झाल